हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो दोस्तों, P Block जो है उसका ग्रुप नंबर 16 हमारा चल रहा था। लास्ट क्लास में हम लोगों ने ऑक्सीजन तक की कहानी को बहुत अच्छे से कवर कर लिया था। आज जो है हम लोग ओजोन की कहानी का अध्ययन करेंगे और ओजोन से ग्रुप नंबर 16 के डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। उम्मीद करता हूं आप बहुत बेहतरीन हैं, आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही है, आप अपने नोट्स को बहुत अच्छे से क्लासरूम लेक्चर्स की हेल्प से बना रहे हैं और आप चीज़ों को बार-बार बार-बार रिवाइज कर रहे हैं। क्योंकि देखो, एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, बिना रिवीजन के इनऑर्गेनिक Chemistry के ऊपर कमांड कर पाना असंभव है। तो जितना रिवीजन करेंगे उतना बेहतर रहेगा। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। फटाफट से हेडिंग लगा लीजिए, ओजोन। ओजोन के बारे में वैसे तो हमें बचपन से पढ़ाया जाता है कि ओजोन जो है वो हमारे सूर्य से आने वाली, ओजोन की एक परत है ना, वो सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों को बाउंस कर देती है और वो हमारे तक नहीं पहुंच पाती, और इस प्रकार से ओजोन जो है वो पृथ्वी की रक्षा करता है। सही है। ओजोन का फॉर्मूला होता है O3। इसका विरचन, विरचन मतलब इसका निर्माण कैसे करते हैं, मेथड ऑफ प्रिपरेशन, सबसे पहला टॉपिक यही आने वाला है। बहुत आसान है जी, बहुत आसान है। आपको लेनी है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में आपको झटका देना है, नीरव विद्युत विसर्जन। नीरव विद्युत विसर्जन का मतलब होता है कि आपको उसको बहुत ज्यादा हीट दे देनी है एकदम से। होता नहीं है, अपन ऐसे दो तार को आपस में भिड़ाते हैं, चर्र करके आवाज आती है और खूब सारी हीट एकदम से प्रोड्यूस होती है। बिल्कुल वैसा ही आपको करना है। साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज, नीरव विद्युत विसर्जन, मतलब एकदम से बहुत सारी ऊष्मा जो है आपको उसको दे देनी है, उससे ओजोन का निर्माण हो जाएगा और ये आपका O3 बन करके तैयार होगा। तो इस प्रकार जो है हम ऑक्सीजन से किसका निर्माण करते हैं, ओजोन का निर्माण करते हैं। यहां तक की कहानी क्लियर है। गुणधर्म की बात करें तो तीन मोटे-मोटे गुणधर्म आंखों के सामने लिखे हुए हैं, फटाफट से पढ़ लो। पहला, ये एक नीली गैस है, डार्क ब्लू लिक्विड है और वॉयलेट ब्लैक सॉलिड है। मतलब गैस अवस्था में ये हल्की नीली गैस है, द्रव अवस्था में ये गहरी नीली गैस है और ठोस अवस्था में ये बैंगनी काला ठोस है। वॉयलेट मतलब बैंगनी, ब्लैक मतलब काला, तो बैंगनी काला ठोस है। ये एग्जाम में पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, क्योंकि एग्जाम के अंदर ये पूछा जाता है।
पहले भी कई बार पूछा गया एक एक नंबर में अलग अलग बोर्ड्स के अंदर भी कि ओजोन का जो है द्रव अवस्था के अंदर बताइए क्या रंग है, वो किस अवस्था के अंदर जब वो द्रव अवस्था में होगा तो ये बताइए कि वो किस कलर का है। तो वन मार्क के क्वेश्चन में बन जाता है, इसलिए आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, यू मस्ट नो. अब आगे आते हैं अपन इसकी संरचना के ऊपर। देखो ओजोन की जो संरचना है उसका अध्ययन अपन करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा ओजोन की जो संरचना है उसको कैसे बनाते हैं। मैंने आपको फिर बताया केमिकल बॉन्डिंग के बिना कर पाना असंभव है, बट फिर भी ओजोन की संरचना ऐसे बनती है, इस प्रकार से ओजोन को बनाया जाता है। This is the structure of ozone, इसको आप याद रखिएगा, यह है ओजोन की संरचना। अब इसके लिए वही है चैप्टर नंबर फोर class eleventh, जिसने भी नहीं पढ़ा पुराने लेक्चर डले हुए हैं। मैंने आपको इस चैप्टर की स्टार्टिंग में ये बात बोल दी थी कि केमिकल बॉन्डिंग वाले चैप्टर को revise revise revise, chemical bonding वाले चैप्टर को जरूर पढ़ लेना, उसके बिना काफी सारी दिक्कतें P Block के अंदर देखी जा सकती है। उम्मीद करता हूं ये वाली स्लाइड आपको बहुत आसान लगी होगी, क्योंकि इस स्लाइड में ज्यादा कुछ है नहीं, बस तीन बातें। ओजोन को बनाते कैसे हैं, O2 के नीरव विद्युत विसर्जन साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से बनाते हैं। दूसरी बात इसकी कुछ प्रॉपर्टीज, और तीसरी इसकी संरचना। ठीक है, डन। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने है कि ओजोन जो है वो रिएक्शंस कैसे करता है, है ना। ओजोन के बारे में एक बहुत ही जबरदस्त बात बताता हूं आपको, जिसको सुनकर के इसकी रिएक्शंस मां से मक्खन हो जाएंगी। वो जबरदस्त बात यह है कि ओजोन ना एक बहुत ही शक्तिशाली ऑक्सीकारक है। ओजोन एक जबरदस्त लेवल का पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बहुत ही जबरदस्त लेवल का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्यों है मैं समझाता हूं। होता यह है कि आपका जो ओजोन है ना, वो जब टूटता है, जब आपका ओजोन जो है टूटता है तो वो बनाता है ऑक्सीजन प्लस साथ में बनता है एक सिंगल ऑक्सीजन, और इसको कहा जाता है नवजात ऑक्सीजन। और ये नवजात ऑक्सीजन किसी के अंदर भी जाकर के आराम से जुड़ सकती है, और क्योंकि ये नवजात ऑक्सीजन किसी में भी जाकर के आराम से जुड़ सकती है तो किसी का भी क्या करवा सकती है, ऑक्सीकरण। तो ओजोन अपने अंदर से एक नवजात ऑक्सीजन को बाहर निकालता है, वो नवजात ऑक्सीजन किसी में भी जाकर के जुड़ सकती है जिसमें भी जाकर के जुड़ेगी उसका हो जाएगा ऑक्सीकरण। इसलिए ओजोन को कहा जाता है कि ये बहुत ही खूबसूरत ऑक्सीकारक है। तो ओजोन एक जबरदस्त ऑक्सीकारक है क्योंकि ये क्या उत्पन्न करता है, नवजात ऑक्सीजन जो है उसको उत्पन्न करता है। मतलब अगर आप इसको गर्म करो तो ये बनाएगा ऑक्सीजन, साथ में ये नेसेंट ऑक्सीजन बनाता है, नवजात ऑक्सीजन बनाता है, और इसी नवजात ऑक्सीजन के कारण एक शक्तिशाली शक्तिशाली ऑक्सीकारक के रूप में इसको देखा जाता है। डन, यहां तक बताइए क्लियर है क्या? अब तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि क्या होना है। देखो सोचो, O3 ने बनाया O2 plus O, तो O3 ने O2 बनाया, O3 जो O बनाएगा वो इस NO से जाकर के मिल जाए तो रिएक्शन क्या होगी, NO2। जिसको ये कंसेप्ट पता है उसके लिए इस बोर्ड पे लिखी हुई सारी रिएक्शंस मां से मक्खन है। कैसे? O3 बनाएगा O2 plus O, ये O जाकर के इसमें जुड़ेगा तो बनेगा NO2, साथ में O2। अब यहां बताओ आप क्या बनेगा, यहां आप खुद ही प्रिडिक्ट कर सकते हो, मेरी आवश्यकता ही नहीं है आपको, खुद ही प्रिडिक्ट कर सकते हो कि यहां पर SO3 plus O2 बनेगा। सेम कंसेप्ट है जिसके बेस पे राइट हैंड साइड की सारी रिएक्शंस जो हैं आप आराम से कर सकते हो। क्या आप मुझे बता सकते हैं यहां क्या बनेगा? O3 बनाएगा O2 plus O, वो O जाकर के Pb में जुड़ जाएगा तो ये बन गया PbO, साथ में आपका O2 अलग हो जाएगा। KiH2O, ये रिएक्शन अच्छे से याद रखना, इसके अंदर क्या होता है हम आपको अच्छे से समझाते हैं। Ki जो है वो Ki convert हो जाता है I2 में, K जो है वो OH से मिलकर के बनाता है KOH और साथ में O2 अलग बनती है। यहां थोड़ी रिएक्शन डिफरेंट है, तो डिफरेंट रिएक्शन है तो इसको याद कर लेते हैं अपन कि जब आपका KiH2O ozone से रिएक्ट करता है तो एक तो I2 बनाता है, साथ में बनता है एक KOH और साथ में बनती है oxygen gas O2। PbS, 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 जब PbS क्रिया करेगी तो यहां पे बनेगा PbSO4, खूब सारी ऑक्सीजन लेकर के ये बनाएगी PbSO4 और साथ में O2 तो बनना ही बनना है। मतलब इन सभी रिएक्शंस के अंदर अगर मैं आपको दो रिएक्शंस जिनके ऊपर आपको अलग से ध्यान देने की जरूरत है तो वो दो रिएक्शंस ये हैं, और अगर मैं आपको इसके लिए कैप्सूल दूं तो वो ये है कि O2 जो है वो सब में बन रहा है। एक उत्पाद जो है उसको तो आप हमेशा के लिए याद रख सकते हो, O2 जो है वो सब में बनेगा, O2 जो है वो सब में बनेगा, O2 जो है वो सब में बनेगा, ठीक है। हाँ तो चलो इससे पहले बढ़िया मजा आ गया, ओजोन एकदम खत्म, मान के चलो समझ में आ गया है मैंने जो भी पढ़ाया, ओजोन एकदम क्लियर है। दो बातें याद रखने की, पहली बात कि ओजोन के बारे में तीन पॉइंट्स जो आपको क्लियर किए, उसके बाद रिएक्शंस, रिएक्शंस में सबसे बड़ी बात ये, ये पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, धमाधम ऑक्सीजन जोड़ने का काम कर रहा है। देखो ना पीबीएस में चार ऑक्सीजन जोड़ के पीबीएसओ फोर बना दिया, कितनी अच्छी बात है। धमाधम धमाधम ऑक्सीजन जोड़ने का काम ये बंदा करता है।
खुश सभी बच्चे, मजा आ रहा है क्लास, चलो बहुत खुशी की बात है। आगे बढ़ते हैं बॉस, और अब अपन पढ़ेंगे सल्फर के बारे में, सल्फर के अपरूप के बारे में पढ़ेंगे। अपरूप मतलब होता है कि आपका सल्फर कितने रूपों में रह सकता है। जैसे आपको याद है पंद्रहवें ग्रुप के अंदर, पंद्रहवें ग्रुप के अंदर हमने फास्फोरस का अध्ययन किया था। काला फास्फोरस, सफेद फास्फोरस, लाल फास्फोरस, वो सब क्या थे? फास्फोरस के अपरूप। वैसे ही सल्फर के मोटे मोटे तीन अपरूप हैं। पहले वाले को रोम्बिक कहते हैं या अष्टफलकीय कहते हैं या फिर अल्फा सल्फर के नाम से भी जानते हैं। बात यह है कि रोम्बिक, अष्टफलकीय या अल्फा सल्फर को कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताता हूं। याद करने वाले पॉइंट्स हैं, सुनिए, लिखिए, याद कर लीजिए। इसको बनाने के लिए सल्फर के विलयन को, जो सल्फर होता है ना, उसके विलयन को, मतलब उसको लिक्विड बनाएंगे, उसका विलयन बनाएंगे पानी में घोल के, उसके विलयन को C S two carbon disulphide के अंदर डालेंगे और फिर उसको वाष्पित करेंगे, उससे बनेगा अल्फा सल्फर। बचपन में ऐसे पढ़ाया जाता था कि गाय हमारी माता है, गाय के दो सींग होते हैं, उसके चार पांव होते हैं, एक पूंछ होती है, और हम उसको फैक्ट की तरह याद करते थे। ऐसे ही इनऑर्गेनिक Chemistry में भी काफी सारे फैक्ट हैं बेटा, उनको एज इट इज याद करना पड़ता है। मैं जितनी खूबसूरती से आपको बताऊंगा, जितनी बार मैं आपको बताऊंगा, उतना आपके दिमाग में वो जाएगा। समझ रहे हो बात को? बट याद अल्टीमेटली आपको ही करना पड़ेगा। और कुछ बच्चे होते हैं जो यहाँ बैठ के बातें कर रहे होंगे कमेंट सेक्शन में, और कुछ बच्चे होंगे जो पढ़ाई की बात लिख रहे होंगे। तो जो बच्चे कमेंट सेक्शन में पढ़ाई की बात लिख रहे होंगे ना, उनको यहीं के यहीं याद हो जाएगा, बाद में फिर रिवीजन करना है। और जो बच्चे पढ़ाई की बात नहीं कर रहे हैं, बाबू सोना कर रहे हैं यहाँ पे बैठ करके, उन बच्चों को बाद में याद करना पड़ेगा। और अकेले बैठ के याद करोगे तो तरीका भी पता नहीं होगा याद कैसे करना है, मजा भी नहीं आ रहा होगा, फिर P Block को छोड़ देंगे। सबसे ज्यादा मार्क्स का चैप्टर है, हाथ से निकल जाएगा, क्या मतलब है, नहीं? और हाँ, कल आपका टेस्ट है P Block का, जितना पढ़ा दिया उतना, ठीक है। और हाँ, अगर हम लोग हमारे करिकुलम से एक या दो क्लासेस आगे पीछे चल रहे हैं तो वो पॉसिबल होता है बेटा, क्योंकि एक या दो लेक्चर आगे पीछे हो सकते हैं, बट जो आपको कंटेंट दिया गया है, जो आपको लिख के दिया गया है, वो हम पूरा कराएंगे, चिंता की कोई बात नहीं है। एक्स्ट्रा क्लास लेनी पड़े संडे को भी हम लेंगे, आप चिंता मत करो, बस आप पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, मस्त रहना है। चलिए बॉस, तो कैसे बनता है रोम्बिक, अष्टफलकीय या अल्फा सल्फर? इसको कैसे बनाते हैं? सल्फर के विलयन को CS2 में डालते हैं और सल्फर के विलयन को CS2 में डाल करके वाष्पित करते हैं। तो जब सल्फर के विलयन को CS2 में डाल करके वाष्पित करते हैं तो उससे निर्माण होता है रोम्बिक, अष्टफलकीय या अल्फा सल्फर का। अल्फा सल्फर को जब गर्म करते हैं तो बनता है इसका दूसरा अपरूप, अल्फा सल्फर को जब गर्म करते हैं तो बनता है इसका दूसरा अपरूप, जिसका नाम है एक नताक्ष, प्रिज्मीय या बीटा सल्फर। जब रोम्बिक अष्टफलकीय या अल्फा सल्फर को गर्म करते हैं तो अल्फा सल्फर को गर्म करने से बनता है दूसरा अपरूप, जिसका नाम है एक नताक्ष, प्रिज्मीय या फिर बीटा सल्फर। तीसरा है प्लास्टिक या गामा सल्फर। इसको बनाने की विधि सामने लिखी हुई है, याद कर लीजिएगा। इसे उबलते हुए सल्फर को पतली पानी की धारा में ठंडा करके प्राप्त किया जाता है। मतलब सल्फर उबल रही है, उबली हुई सल्फर को पानी की पतली धार से ठंडा करोगे तो जो आपको अपरूप प्राप्त होगा वो कौन सा है, गामा सल्फर। तो ऐसे अल्फा बीटा गामा तीन है। अब यहां पर कुछ कैप्सूल वाली बातें हैं, वो सुन लीजिए। तो आशीष सर का कैप्सूल, इस वाली स्लाइड के लिए एक ही बात बोलना चाहूंगा कि ये स्लाइड जो है वो फैक्ट बेस्ड स्लाइड है। यहां जो भी लिखा हुआ है वो एज अ फैक्ट याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। इसको अच्छे से याद करना, अच्छे से याद करना, ओके। चलो कैप्सूल, तीन केस की बात करेंगे। केस नंबर वन, अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड है तो अल्फा सल्फर एवं बीटा सल्फर दोनों अस्तित्व में रहती हैं। यह एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर तापमान 96 डिग्री है डॉट, तो तापमान 96 डिग्री डॉट पर अल्फा सल्फर भी मिलेगी और बीटा सल्फर भी मिलेगी, दोनों मिलेंगे आपको। Good. Case number two, case number two है अगर तापमान 96 डिग्री से कम हो, अगर तापमान 96 डिग्री से कम हो, पता है कौन मिलेगा? कमेंट करके बताओ, आपका अंदाज बिल्कुल सही है। केवल ये वाले भाई साहब मिलेंगे, केवल अल्फा सल्फर मिलेगी।
तापमान अगर 96 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होगा बेटा तो केवल कौन मिलेगा? अल्फा सल्फर मिलेगी। केस नंबर थ्री, अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा हुआ, <clears throat> अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा हुआ तो आपको मिलेगी केवल बीटा सल्फर। ये बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा, तीनों चीजें दिमाग में फिक्स कर लो, मजा आ जाएगा कि अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड है तो आपको मिलेगी अल्फा भी और बीटा भी। एग्जाम में कंसेप्चुअल पार्ट से वन वन मार्क्स से काफी क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं सबको कहता हूं ध्यान रखा करो। अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड से कम है तो आपको मिलेगी केवल अल्फा सल्फर। अगर तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा है तो आपको मिलेगी केवल बीटा सल्फर। ये कहानी है, फटाफट से कॉपी करो, फिर हम बॉस आगे बढ़ते हैं। डन बेटा, यहां तक चलें आगे। ओके, तो सल्फर के इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स में सबसे पहले अपन ने किसको पढ़ा? सल्फर के अपरूप्स को पढ़ा। यहाँ पे काफी सारी फैक्चुअल बातें जानने को मिली। अब हम सल्फर के दूसरे यौगिक का अध्ययन करने जा रहे हैं जिसका नाम है सल्फर डाइऑक्साइड। इसका नाम क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड। जिसका नाम क्या है? Sulphur dioxide. स्टार्ट करें। सल्फर डाइऑक्साइड जिसका फॉर्मूला होता है SO2, हम इसके बारे में बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले इसका विरचन कैसे होता है, सबसे पहले इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, इसको बनाते कैसे हैं, जरा उसके बारे में बात करते हैं। इसको बनाने के लिए सल्फर और ऑक्सीजन को आपस में मिला दो। <laughs> इससे आसान क्या हो सकता है? सल्फर ऑक्सीजन को आपस में मिलाओ, SO2 बन जाएगा। बट याद रखिएगा कि ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो आपको सीमित रखनी है, और सीमित सप्लाई कहां से मिलती है? हवा से। तो सल्फर प्लस ऑक्सीजन क्या मिल जाएगा आपका? सल्फर डाइऑक्साइड। खत्म। ये इसकी पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। प्रयोगशाला विधि, लैब में कैसे बनाते हैं? कोई भी सल्फाइट ले लीजिए, SO3 2-, इसको सल्फाइट कहते हैं, और SO4 2- सल्फेट कहलाता है। ध्यान से सुनो, मस्त रहो, आसान है। सल्फाइट ले लिया आपने, कोई सा भी सल्फाइट, लैब में iron sulphide, sodium sulphide, copper sulphide, जो मिल जाए, जो भी मार्केट में अवेलेबल हो वो ले लिया आपने। एसिड से रिएक्ट कराया, बनेगा H2SO3।
भाई बुद्धि वाली बात है, अगर SO3 to minus लिया है तो वो दो H plus को लेगा, अगर वो दो H plus को लेता है तो क्या बनाएगा, H2SO3। तो SO3 two minus H plus को लेकर के H2SO3 बनाता है और ये H2SO3 unstable होता है, तो ये फटाफट से SO2 में बदल जाता है और साथ में पानी बाहर निकल जाता है। तो आपको जो अपना यौगिक चाहिए था वो प्राप्त हो गया, आपको अपना SO2 जो चाहिए था वो प्राप्त हो गया, खत्म बात। तो प्रयोगशाला विधि में क्या करते हैं, लैब मेथड में क्या होता है, ध्यान से देखिए और समझिए बच्चों। लैब मेथड में यह होता है कि आपका जो SO3 to minus है वो H plus से मिलता है और H2SO3 बनाता है। ये H2SO3 जो है वो टूट करके SO2 और H2O बनाता है और आप SO2 ही चाहते थे, मिल गया SO2, खत्म बात। बहुत बढ़िया। प्रयोगशाला विधि जो हम लैब के अंदर बनाते हैं, व्यवसायिक विधि जो हम इंडस्ट्री में बनाते हैं जहां से हमें प्रॉफिट कमाना होता है, पैसा कमाने के लिए लेबोरेटरी में नहीं बनता, लैब में बच्चों को एक्सपेरिमेंट कराने के हिसाब से बनता है, और व्यवसायिक में फैक्ट्री के अंदर जो बनता है, दिस इज द व्यवसायिक मेथड। ओके, ये व्यवसायिक मेथड है, समझें इसको। ओके ओके ओके, एक्चुअल में मेथड इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इस मेथड से, मुझे इस मेथड से कोई मतलब नहीं है। मुझे मतलब है कि FeS2 के बारे में आपको पता हो, ये यौगिक अपने आप में इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस यौगिक का नाम है आयरन पायरेट। इस यौगिक का नाम क्या है बेटा? Iron pyrite. Iron pyrite FeS2 peroxide का बड़ा भाई है, मतलब यहां पर Fe की जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो होती है प्लस टू, और बचा हुआ जो S2 है उसकी होती है माइनस टू। तो एक S की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी हुई? माइनस का वन। जैसे परऑक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन माइनस वन होती है, वैसे ही पायराइट में जो परऑक्साइड का भाई है उसके अंदर भी जो सल्फर है उसकी ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन होती है। इसको मैं इतना इंपॉर्टेंट क्यों कह रहा हूं? क्योंकि एग्जाम में यहां से वन मार्क का क्वेश्चन आ सकता है कि पायराइट में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था बताइए। हमें पता होना चाहिए कि पायराइट जो है वो परऑक्साइड का बड़ा भाई है। हमें पता होना चाहिए कि जो पायराइट है वो परऑक्साइड का बड़ा भाई है, और पायराइट के अंदर जो ऑक्सीकरण अवस्था है सल्फर की वो कितनी होती है? माइनस वन होती है। We must know about that. Okay, चलिए, रिएक्शन बहुत सिंपल है। आपको एक SO2 मिला हुआ दिखेगा और एक Fe2O3 बना हुआ दिखेगा, और यहां पर Fe की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस का थ्री है। दैट्स इट, खत्म।
यहां कोई दिक्कत नहीं है, आगे रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, आगे रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। रिएक्शन में दिक्कत कहां तक थी, हमें यह पता होना चाहिए कि F E S to जो है उसका नाम क्या है। इस स्लाइड में सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन मुझे यही लग रहा है कि आयरन पायराइट के बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ में आपको एक्स्ट्रा डिटेलिंग के लिए यह भी पता होना चाहिए कि जो पायराइट है वो परऑक्साइड का भाई है, परऑक्साइड का भाई है, परऑक्साइड का भाई है, और जो आपका पायराइट है उसमें सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन है। You guys must know about that. Okay, the very second point कि जब ये क्रिया करता है तो क्या बनाता है, F E two O three और साथ में एस ओ टू। आपको एस ओ टू ही चाहिए क्योंकि आप एस ओ टू का ही विरचन पढ़ रहे हो। यहां पर एक बात, कॉपर तनु एच टू एस ओ फोर से क्रिया नहीं करता, यह बात अच्छे से याद रखिएगा। जो कॉपर है वो तनु एच टू एस ओ फोर से क्रिया करता ही नहीं है, नहीं करता। क्यों नहीं करता? विद्युत रासायनिक श्रेणी के हिसाब से कॉपर कर ही नहीं सकता क्रिया, तो कॉपर को हमें जबरदस्ती क्रिया करवानी पड़ती है, अपने आप नहीं करता, इसलिए हमें उसे देना पड़ता है सांद्र एच टू एस ओ फोर। तो नोट कर लीजिए कि कॉपर, ये यहां पे मैंने नोट का पॉइंट बना दिया है कि कॉपर जो है वो तनु एच टू एस ओ फोर से क्रिया नहीं करता, वो सांद्र से करता है, और सांद्र से जब क्रिया करता है तो क्या बनता है, याद रखिएगा, सबसे पहला यौगिक बनेगा कॉपर सल्फेट, दूसरा बनेगा जल, और तीसरा बनेगा सल्फर डाइऑक्साइड जो आपको चाहिए एस ओ टू। तो तीन बनते हैं, पहला बनता है कॉपर सल्फेट सी यू एस ओ फोर, साथ में बनता है जल, और तीसरा आपके सामने जो यौगिक बनके तैयार होता है वो है एस ओ टू। चलो बेटा यहां तक कमेंट करके बताओ सब कुछ मक्खन है क्या, फिर हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हम चीज़ों को तो ऐसे ही समझते हुए चल रहे हैं कि एक एक चीज़ बोर्ड पे अच्छे से लिखी जा रही है। स्लाइड को मैं इस प्रकार से, काफ़ी बच्चे नोट्स के लिए कह रहे थे P Block के, P Block के नोट्स में मैं बनवा रहा हूँ नोट्स, बट वो नोट्स यहीं से बनेंगे। क्यों बनेंगे यहाँ से? क्योंकि बहुत सुंदर तरीके, आप देखो ना यार, देखो तो सही एक बार, सुभाष सर भी अपनी क्लासेस के अंदर लेक्चर्स को इस तरह से ले रहे हैं कि उनकी लेक्चर में वो स्लाइड पे जो कुछ भी लिख रहे हैं वही नोट्स हैं, वही नोट्स हैं। चलो कॉपी करो इसको। चलो बच्चों अब देखते हैं SO2 की रिएक्शंस, कि SO2 जब खुद रिएक्ट करता है तो किस प्रकार की रिएक्शंस वहां पे देखने को मिलती है। तो SO2 की रिएक्शंस देखते हैं, फटाफट फटाफट खटाखट फटाफट खटाखट शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, एक बात ध्यान रखना, मजेदार बात बताता हूं आपको। सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस फोर है SO2 में, यहां लिखता हूं SO2 में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस फोर है। अब सल्फर चाहे तो प्लस फोर से ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ा भी सकता है, और अगर सल्फर चाहे तो प्लस फोर से ऑक्सीकरण अवस्था कम भी कर सकता है। दोनों चीजें हैं उसके पास, दोनों ऑप्शंस हैं उसके पास। कितनी अच्छी बात है ना। मतलब अगर ये चाहे तो ऑक्सीकारक की तरह भी काम कर सकता है, और अगर ये चाहे तो अपचायक की तरह भी काम कर सकता है। मतलब सल्फर ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ा भी सकता है एवं घटा भी सकता है, अर्थात ऑक्सीकारक व अपचायक दोनों की तरह कार्य कर सकता है। अपचायक व ऑक्सीकारक दोनों की तरह कार्य कर सकता है। सही है ना? शुरू करें। याद रखना, मतलब ये ऑक्सीकारक भी बन सकता है, सामने वाले का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा भी सकता है और सामने वाले का ऑक्सीजन नंबर खुद कम भी कर सकता है, दोनों काम कर सकता है, क्योंकि ये प्लस फोर से प्लस सिक्स में भी जा सकता है, बढ़ा भी सकता है खुद को, और प्लस फोर से टू पे भी जा सकता है। मजा आ जाएगा ना इसको, तो दोनों काम कर सकता है। चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो जब आपका SO2 iron के सामने आएगा, Fe3+ के सामने आएगा, तो वो उसकी ऑक्सीकरण संख्या को कम कर देगा। मतलब इस Fe3+ की ऑक्सीकरण संख्या को क्या कर देगा, कम कर देगा, और ये बन जाएगा Fe2+। खुद की ऑक्सीकरण संख्या को बढ़ा लेगा, SO4 2- में बदल जाएगा, और अगर ये SO4 2- में बदल गया तो यहां पे सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था फिर प्लस का छह है। तो कितनी बढ़िया बात है कि Fe3+ को सबसे पहले ये Fe2+ में पटकेगा, मतलब Fe लोहे का ऑक्सीकरण संख्या इसने कम कर दी, तो उसका क्या करवा दिया, अपचयन। खुद अपनी ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ा करके क्या हो गया, ऑक्सीकृत, और साथ में H plus जो है वो एक्स्ट्रा निकल जाएगा। एक्चुअल में सोचा जाए तो ये दोनों मिलकर के क्या बना लेंगे, H2SO4। Simple सी बात है। बट आयनिक रिएक्शंस के अंदर हम आयन की बात करते हैं और आयन को ही लिखते हैं। मोटे मोटे तौर पे फिर से समझा दूं मैं आपको कि आपका जो सल्फर है उसकी सबसे अच्छी बात यह है कि वो ऑक्सीकारक की तरह भी काम कर सकता है, अपचायक की तरह भी काम कर सकता है।
खुद की ऑक्सीकरण संख्या को बढ़ा करके प्लस फोर से प्लस सिक्स पे भी लेके जा सकता है और कम करके प्लस टू तक भी आ सकता है। He has both the options, that's a very good thing about sulphur. Okay boss, यहां क्या हुआ, Fe3+ से बदला Fe2+ में, और जो आपका सल्फर था वो प्लस फोर से कहां चला गया, प्लस सिक्स में। बढ़िया है। सेकंड केस को ध्यान से देखिए, SO2 अगर ऑक्सीजन से क्रिया करता है डाइवेनेडियम पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में तो यह बनाता है SO3। ये वाला जो क्वेश्चन है ये जेई एडवांस में आया था। ये वाला जो दिख रहा है ना, ये पूरा क्वेश्चन जो है जेई एडवांस में आया था। अब इसमें क्या क्या हुआ था याद ही करना पड़ेगा। SO2 Cl2 से क्रिया करता है, कतई जहर मजा। जब आपका SO2 Cl2 से क्रिया करता है, भाई साहब कुछ नहीं करना, जोड़ दो, SO2 Cl2 बन जाएगा, ये लो खत्म। दिमाग लगाने का ही नहीं। आपका SO2 Cl2 से क्रिया कर रहा है, जोड़ दो, क्या बनेगा, SO2 Cl2। अब ये क्रिया कर रहा है व्हाइट फास्फोरस से। अब अगर आपका याद है आपको रिएक्शन पढ़ी थी अपन ने, अगर आपका SO2 Cl2 white phosphorus से क्रिया करता है, कोई भूला तो नहीं, कोई भूला तो नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड और PCl5 बनता है, सल्फर डाइऑक्साइड और PCl5 बनता है। लास्ट क्लासेस के अंदर इन रिएक्शंस को देखा गया था कि अगर आपका जो बना है SO2Cl2, अगर वो P4 से क्रिया करे तो क्या बनाएगा, SO2 और PCl5। PCl5 में पानी डालते हैं तो क्या बनता है, H3PO4। जब हम फास्फोरस के ऑक्सो अम्लों का निर्माण पढ़ रहे थे तब अपन ने रिएक्शन पढ़ी थी कि PCl5 जल से क्रिया करेगा तो H3PO4 बनाएगा। तो जितनी भी नॉलेज हमने गेन करी थी अभी तक, उस सब नॉलेज से हमने जेई एडवांस का ये क्वेश्चन कर लिया। ये जेई एडवांस का पैराग्राफ वाला क्वेश्चन था और लगभग आठ नंबर का आया था। तो जो लोग कहते हैं ना कि hindi medium के बच्चे तो क्या जेई क्रैक करेंगे, hindi medium के बच्चों को उस लेवल का कोई पढ़ाता ही नहीं है, hindi medium के बच्चे उस लेवल का पढ़ते ही नहीं है। भाई हम कर रहे हैं ना, हम कर रहे हैं, हमने ली है ना जिम्मेदारी। मैं बता तो रहा हूं आपको कि जो मैंने आपको पढ़ाया है पिछले कुछ दिनों में, वहां से आप ये आठ नंबर का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे। एक एक नंबर से हजारों रैंक का फर्क आ जाता है जेई में। ये आठ नंबर आपको पता नहीं है कितना ऊपर लेके जा सकते हैं। इसलिए कह रहा हूं बेटा, हमारी पूरी मेहनत है, एएसएल की पूरी टीम मेहनत कर रही है कि आप लोगों को हम मेन स्ट्रीम में ले जा करके खड़ा कर सकें। आप किसी से कम नहीं रहो, थोड़ी मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। आई होप ये रिएक्शन क्लियर है। आगे बढ़े, SO2 अगर NaOH से क्रिया करेगा तो बनाएगा Na2SO3। यहां क्रिया होगी तो क्या बनेगा?
Na2SO3 याद ही करना पड़ता है कुछ जगह पे तो। अब ये जो Na2SO3 है, मैं बार बार आपको जगह देता हूं नोट बनाने के लिए ताकि आप नोट्स बना सको। ये जो आपका Na2SO3 है, इसको अगर आपने SO2 और H2O से क्रिया करवाई, SO2 और H2O से क्रिया कराई, वो भी आपने बहुत मात्रा में लिया। Na2SO3 की क्रिया अगर आपने SO2 और H2O से कराया और उसमें भी आपने बहुत ज्यादा मात्रा में SO2 और H2O को लिया, तो वहां जो चीज बनेगी उसका नाम है NaHSO3। यहां बन के तैयार होगा NaHSO3। यहां भी आपको एक पैराग्राफ वाला क्वेश्चन आ सकता है, क्या बनेगा क्या बनेगा, ठीक है। H2S से क्रिया कराओगे, सिंपल सल्फर बनेगा और साथ में जल बन जाएगा। तो यहां पे सल्फर का ऑक्सीकरण अवस्था माइनस टू है, यहां पे सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था जीरो है, तो सल्फर का क्या करवा दिया इसने, ऑक्सीकरण करवा दिया। तो अगर आप H2S की क्रिया SO2 से कराओगे तो पानी बाहर निकलेगा और क्या मिलेगा आपको, प्योर सल्फर। K2Cr2O7 से कराओगे H plus की उपस्थिति में तो आपके पास एक यौगिक बनेगा K2SO4, साथ में आपके पास एक यौगिक बनेगा chromium sulphate Cr2SO4 whole thrice, Cr2SO4 whole thrice ये बनेगा, और साथ में आपके सामने बनेगा H2O, साथ में आपसे बनेगा H2O। KMnO4 से क्रिया कराओगे तो पहले बनेगा potassium sulphate same K2SO4, manganese का मैंगनीज का सल्फेट बन जाएगा MnSO4, और साथ में जैसे यहां पे बना पानी, यहां ऊपर पानी नहीं बनेगा, ऊपर बनेगा H2SO4। इन दोनों में यही डिफरेंस है। कुछ बच्चे इसको अपने तरीके से याद करते हैं, मैं अपने तरीके से याद करता था। मैंने दिमाग में बना रखा था कि KMnO4 से क्रिया कराओ चाहे K2Cr2O7 से क्रिया कराओ, दोनों में एक चीज कॉमन है, पोटेशियम का सल्फेट बनेगा K2SO4, यहां भी पोटेशियम का सल्फेट बनेगा K2SO4, manganese का सल्फेट बनेगा MnSO4, या Cr का सल्फेट बनेगा Cr2SO4 whole thrice. Difference कहां पे आता है, यहां पे हाइड्रोजन का भी सल्फेट बनेगा H2SO4, यहां पे हाइड्रोजन का सल्फेट नहीं बनेगा, पानी बनेगा H2O। ये कहानी। चलो कमेंट करके बताओ, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत है किसी को भी?
किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई समस्या, परेशानी नहीं है? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। लास्ट चीज हमने डिस्कस करनी है SO2 के लिए। SO2 जो है विरंजक की तरह कार्य करता है। ब्लीचिंग, बालों की ब्लीचिंग कराते हैं कुछ लोग, कुछ लोग कपड़ों की ब्लीचिंग कराते हैं। होता क्या है, अगर आप SO2 की क्रिया करो H2O से, पानी से, तो यह बनाता है H2SO4 और साथ में एक नवजात हाइड्रोजन बाहर निकलती है। आप SO2 की क्रिया करो पानी के साथ तो यह बनाता है H2SO4 और साथ में एक नवजात हाइड्रोजन बाहर निकलती है। यह नवजात हाइड्रोजन रंगीन पदार्थ को रंगहीन कर सकती है, कलर उड़ा सकती है, कलर उड़ा सकती, कलर उड़ाना या कलर देना, इसी को तो ब्लीचिंग कहते हैं। कलर उड़ा सकती है। और अगर आप चाहो कि कलर वापस आ जाए तो हाइड्रोजन ने कलर उड़ाया, अगर आप ऑक्सीजन काम में ले लोगे तो कलर वापस आ जाएगा। अगर आप ऑक्सीजन काम में ले लोगे तो कलर वापस आ जाएगा। तो इसको बोलते हैं अपचयन विरंजन। ये अपचयन की सहायता से विरंजक का कार्य कर रहा है। दूसरा, यह अस्थायी होता है, परमानेंट नहीं होता। अगर आपने देखा ना कि यह हाइड्रोजन कलर उड़ाता है, पर अगर आप ऑक्सीजन मिला दो वापस कलर आ जाएगा। मतलब ये परमानेंट नहीं है, टेम्परेरी है, अस्थायी है। तो इसको बोलते हैं रिडक्शन ब्लीचिंग, इसको बोलते हैं रिडक्शन ब्लीचिंग। और याद रखिएगा ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। खत्म। तो ये सल्फर डाइऑक्साइड के बारे में जो भी कहानी थी वो आपने पढ़ ली। अब इसकी संरचना भी देख लो, एक पॉइंट ये भी है कि संरचना कैसी है। सल्फर डाइऑक्साइड की संरचना ऐसी होती है। एक संरचना इसकी ये फेमस है, एक संरचना और फेमस है ये वाली, ठीक है। ये कहानी है। विरंजन वाला पॉइंट समझ में आ गया ना। विरंजक का मतलब होता है बेटा कलर उड़ाना या कलर लगाना। तो यहां पर SO2 की सबसे खासियत यह है कि SO2 जल से क्रिया करके H2SO4 बनाती है, और वो जो H2SO4 है ना वो बहुत बढ़िया चीज है। क्यों है बढ़िया चीज? क्योंकि वो H2SO4 के साथ में H बनता है, H रंगीन पदार्थ को रंगहीन कर सकता है। और अगर आप चाहो ना कि रंगहीन से वापस रंगीन हो जाए तो ऑक्सीजन मिला दो। और यहां पे अपचयन हो रहा है, किसी में हाइड्रोजन जोड़ करके, किसी में हाइड्रोजन जोड़ करके उसका कलर उड़ाया जा रहा है, इसलिए इसको कहा जाता है अपचयन विरंजक, और यह अस्थायी होता है। क्लियर है? किसी बच्चे को कोई और समस्या?
नहीं है? चलो, तो यहीं पे आज की कक्षा को हम समाप्त करेंगे। और एक विशेष बात आपको और कहनी थी कि अब इसमें दो टॉपिक और बचते हैं इस ग्रुप के अंदर, एक एच टू एस ओ फोर के बारे में आपको पढ़ना है और दूसरा आपको सल्फर के ऑक्सो अम्ल के बारे में पढ़ना है। वो हम एक नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। फिर ये ग्रुप कंप्लीट है। फिर सत्रहवां अठारहवां ग्रुप एक साथ कंप्लीट करके अगले दो या तीन दिन में एक चैप्टर जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। कल इसका टेस्ट है, उम्मीद करता हूँ आप टेस्ट की प्रिपरेशन अच्छे से करोगे। जितना पढ़ा दिया है सब आएगा टेस्ट में। दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा नहीं होंगे, सिंपल सिंपल होंगे, बट इस पूरी नॉलेज को काम में लेना पड़ेगा आपको उन क्वेश्चंस को करने के लिए। ठीक है बॉस, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है किसी को, तो बस इसका रिवीजन करिएगा और इसकी पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, है ना, इसके आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आपको पीडीएफ टेलीग्राम के ऊपर मिलेगी और अगला चैप्टर एप्लीकेशन पे चलेगा, डी एन एफ ब्लॉक। तो टेलीग्राम अगर किसी ने ज्वाइन नहीं कर रखा है तो कर लीजिए। एप्लीकेशन किसी ने अभी तक इंस्टॉल नहीं कर रखी है तो ashish singh lectures प्रो हमारी एप्लीकेशन है। ये सारे काम करके रखो, ये आपको सक्सेसफुल बनाएंगे। ashish singh lectures प्रो, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है आपको, ताकि आपको बैच ज्वाइन कर सको आप। और अगले सारे चैप्टर्स बैचेस के अंदर होंगे, तो आप अपना बैच जितना जल्दी ज्वाइन करेंगे बेहतर है। नोट्स वगैरह टेस्ट वगैरह सब बैच में ही है, कल का टेस्ट भी बैच के अंदर होगा। तीसरी बात यह है, टेलीग्राम हो गया, एप्लीकेशन आपको समझ में आ गया, नीचे नंबर शो कर रहे हैं, उन नंबर पे आप कॉन्टैक्ट करिए और कॉन्टैक्ट करके आप अपने बैच की पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सौ में से सौ आपको लाने हैं, आपको जेई में सेलेक्ट होना है, आपको NEET में सेलेक्ट होना है। इसके लिए एएसएल आपके साथ पूरी तरह मेहनत करेगा, बस आपको भी अपना हार्डवर्क छोड़ना नहीं है। किसी का कोई भी बैकलॉग है तो बेटा समय निकाल के कवर करो, क्योंकि अब चीज़ें थोड़ी भारी होंगी। आपको पता है इस मंथ में आपकी फर्स्ट बुक कंप्लीट हो जाएगी, है ना। और ये जिस प्रकार के लेक्चर्स अभी चल रहे हैं ना, इन लेक्चर्स की एक खास बात यह है कि ये सारे के सारे लेक्चर्स ऐसे लेक्चर्स हैं जिनके अंदर आपको खुद को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लिख लिख करके याद करना पड़ेगा। तो ये आपके मेहनत करने का समय, छोड़ो मत, बस दिन रात पढ़ाई करो, क्योंकि यही सबसे बेस्ट समय है पढ़ाई करने का। मिलेंगे अगली क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो, जय हिंद।